अगर आप एक trader हैं तो आपको यह पता होगा कि market को हुम अलग-अलग तरीके से analyze कर सकते हैं अब चाहे आप currency में trading करते हों, चाहे commodity में trading करते हों, चाहे equity में trading करते हूं Trading में analysis के लिए आपके पास बहुत सी strategies हो सकती हैं लेकिन fundamental analysis और technical analysis यही दो तरीके से analysis करी जाती है को देखते हैं, price action patterns को देखते हैं, candlesticks को देखते हैं, indicators को देखते हैं, कि वो buying बता रहे हैं, किसी particular instrument में या selling बता रहे हैं, इन सब के साथ साथ एक बहुत ही important data point है, जिसको हम अपनी technical analysis में use करते हैं, जिसे हम कहते हैं, option chain, आपको बता ये कि किसी भी underlying में, चाहे वो commodity हो, prices होती हैं, और हर strike price exchange पर एक individual contract की तरह trade होती है, और option chain में, हम इन सारे contracts को एक ही tab के अंदर देख सकते हैं, किस level पर calls में open interest बढ़ ला है, किस level पर puts में open interest घट रहा है, कहां पर option chain में open interest जादा है, कहां पर कम है, और ये सब analyze करने के बाद, हम एक informed decision ले सकते हैं, कि हमें यहा चाहे आप धन का वेब यूज़ कर रहे हूं, चाहे आप mobile application यूज़ कर रहे हूं, चाहे आप धन का कोई chart यूज़ कर रहे हूं, यह सारे चीज़ें आपको on the click वहीं पर मिल जाती हैं, अब मेरे screen पर चलके हम इस चीज़ को आसानी से समझ लेते हैं, तो सबसे पहले हम धन के platform पे आएंगे, यह आप धन का platform देख रहे हैं, और इसमें हम सबसे पहले जाएंगे, हमें किसी भी underlying को test करना है, for example, मैं nifty के option chain देखना चाहता हूं, यहाँ पर nifty option chain जैसी टाप करूँगा, तो आप देखेंगे, यहाँ आप नifty option chain लिख के आ रहा है, इसको मैं अपनी watch list में add कर लेता हूं, अगर मैं इस पर click करूँगा, तो आप देखेंगे, यहाँ पर nifty का पूरा option chain open हो गया है, यहाँ पर और भी चीज़ें आप देख सकते हैं, for example, आप option summary देख सकते हैं, open interest का बार देख सकते हैं, इसमें भी जाके आप change in open interest, protocol ratio, volume, PCR, यह सारी चीज़े और option chain में जाके आप individual strike price को भी चेक कर सकते हैं, कि आपको किसी particular strike price का chart देखना है, तो आप उस chart पर click कर सकते हैं, और उस particular strike price का chart भी यहाँ पर open हो जाएगा, इसी chart पर आने के बाद आप यहीं से buy or sell का trade भी initiate कर सकते हैं, यहीं से आप चाहें buy भी कर सकते हैं, यहीं से sell भी क कर सकते हैं, अब एक और interesting चीज़ यह है, कि आप option chain को यहीं से analyze भी कर सकते हैं, यहीं से trade भी ले सकते हैं, आपने यहाँ पर analyze किया, किसी भी option chain को यहीं से आपने किसी particular level पर आपने depth भी देख ली कि buyers कहां पर हैं, sellers कहां पर हैं, उसके साथ साथ यहीं पर अगर आप buy or sell के पर click करेंगे, तो यहाँ से buy order भी execute हो सकता है, आप चाहे limit order लगाईए, चाहे trigger order लगाईए, चाहे cover order लगाईए, चाहे bracket order लगाईए, आप जिस भी तरह का order लगाना चाहें, आप यहाँ से order को इसी option chain से place भी कर सकते हैं, इसी कि साथ साथ आप charts पर भी option chain देख सकते हैं, इ तो यहीं से option chain देख सकते हैं, अपनी expiry select कर सकते हैं, आप किस expiry की option chain देखना चाहते हैं, और उसके बाद अगर आप देख रहे हैं कि कोई strike price है, आप उसको chart देखना है, तो simply आप उसके chart पर भी click कर सकते हैं, उसका chart ओपन हो जाएगा, आप देख रहे हैं, यह चार्ट ओ यहीं से मैं buy का order click कर देता हूं, और एक form open हो जाएगा, और यहीं से जाके मैं buy भी कर सकता हूं, option chain में से किसी भी strike price को और sell भी कर सकता हूं, चाहे market order हो, चाहे limit order हो, चाहे stop limit order हो, मैं आज से कोई भी order लगा सकता हूं, साथ में profit और stop loss, यह दोनों चीज़ें एक साथ लगा exit नहीं किया, तो trade automatically exit हो जाएगा, नहीं तो normal लिया है, तो अगले दिन के लिए भी trade आपका hold हो जाएगा, और यहीं से आप अपना trade initiate कर सकते हैं, यह वीडियो आप अपने उन friends को share कर सकते हैं, जो option chain के analysis करते हैं, ताकि उनको इस आसान platform के बारे में ही भी पता चले, बाकि आप हमको YouTube live पर भी join कर सकते हैं, वहाँ पर मैं धन का platform ही use करता हूँ, और live market में इस feature को जो हम use करेंगे, तो आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा, अगर channel subscribe नहीं क्या है, तो channel subscribe कर लिजे, और YouTube live में मिलते हैं